नमस्कार, मैं हूं खुशबू हजारे, आप देख रहे हैं खबर ठिकाना। Paytm जो हम हर रोज़ यूज़ करते हैं, कहीं भी शॉपिंग जाते हैं तो Paytm के हमें क्यूआर कोड नज़र आ जाते हैं। वही कंपनी भारी नुकसान से गुजर रही है। कंपनी कमा तो रही है, लेकिन कंपनी कुछ बचा नहीं पा रही है। कंपनी एक्सपैंड करने में असमर्थ है, क्योंकि कमाई के साथ साथ हर साल नुकसान भी भारी मात्रा में हो रहा है। पिछले साल के टोटल रेवेन्यू को देखा जाए तो रेवेन्यू तो बढ़ा है, लेकिन साथ ही नुकसान भी भारी हुआ है। पिछले एक साल में Paytm का रेवेन्यू 89 परसेंट बढ़ा है, 1400 करोड़ से ऊपर रेवेन्यू हासिल किया है Paytm ने, लेकिन इसी के साथ इनका नुकसान भी बढ़कर 778 करोड़ हो चुका है। सबसे बड़ी बात, Paytm जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया गया कोविड के दौरान, क्योंकि तब लोगों ने नोट्स के ट्रांजैक्शन करना बंद कर दिया था, डिजिटल ट्रांजैक्शन ही ज़्यादा किए जा रहे थे। तब Paytm को उम्मीद थी कि उनके इस लॉस में सुधार होगा, लेकिन ये लॉस और बढ़ गया। पिछले साल फर्स्ट थ्री क्वार्टर्स में ये नुकसान 532 करोड़ था और चौथे क्वार्टर में ये भारी नुकसान होकर 700 करोड़ के ऊपर पहुंच गया। Paytm को उम्मीद थी कि कोविड के दौरान उनके नुकसान की भरपाई हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। Paytm की हालत ऐसी हो गई है, आमदनी अट्ठनी और खर्चा रुपया, अगर इसी तरह से चलता रहा तो फिर कंपनी को बंद होते देर नहीं लगेगी। खबर ठिकाना में अभी के लिए बस इतना ही। पल पल की अपडेट्स को हिंदी में जानने के लिए Subscribe करें हमारा चैनल खबर ठिकाना।